बहुत गुर्भागेपूर्ण है बिहार के चातुरों युवाओं के लिए साथ ही मांग करते हैं हम कि बिहार के चातुरों के साथ मकमारी ना हो उनको रॉकनी मिले अगर हम पास होंगे तो हमें नोकरी दीजेगा फेल होंगे तो सामार के निकाल दीजेगा अगर मांगे पस यही कि चेटिट अपरिंग को मौका मिलना चाहें क्योंके ट्यारी बज में अगर मौका मिला तो ट्याली ट्यू में कहां जाता है बेटी बचाओ बेटी पड़ाओं में अब एपेरिंग के मौका माग रहे हैं इसको लिकर लगतार पटना की सर्कों पर दर्दर भटक रहे हैं उनको मौका सगेंड फेज की बहाली में दिया जाए पर्दर नहीं मिलता है मउका तो कहीं न कहीं आंदो लंग जारी रहेगा वही अविएर्थियों की नसीषट है वह इनिती सर्कार को नसीषट देते हुए क्या कुछ कह रहे तराम विएर्थी चाहते तस और स्था सौरब उसने अपकर बेड़ लुने को शाय ne जबाब दो जबाब दो जबाब दो विपीसी चेर्मेन जबाब देना होगा हमारी मांगे पुरी करो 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 अब EPC के परिच्छा जो है उटिसम्बर में ही आयो जीत है तो क्या इसी आपात आगा कि पर्तम फिच के बाहली में इनको मौका मिला जुक्ते फिच के बाहली में मौका नहीं से रहा है तो यह आग रहा है मुखमंत्री से से परिच्छा में बैटने का मौका मिले जो विरुजगारी के दस धेल रहे हैं और छट जैसे महापर्वित दौरान भी धरनावा बैठे हैं हम लोग तो यह बहुत दुर्भागे पून है बिहार के चात्रों युवाओं के लिए साथ ही मांग करते हैं हम कि बिहार के चात्रो के साथ हकमारी ना हो उनको रोगनी मिले को सीटी टेपेरिंग वाले को निच्छी दूस्टे मौका दिया जा रहा है सरकार ऐसा क्यों चाह रही है हमने अपना पूरा दिवाली घर के बाहर मना दिया चट पूजायां करदनी बाग में मना रहे है बहार के युवा के साथ क्य निकाल दीजेगा जैसा मर्जी वहाइसा कर दीजेगा वेगा मौका तो दिया जाए आपकी क्या मांगा है तो आपके बीटी बचाओ बेटी पड़ाओ नहीं दिया जा रहा है तो नौकी कि दूर के बाद इक्जाम में बैटने करका मौका नहीं है अगर हम लोगे साथ यान कहीं तिस सरकार पर निशाना साथ रहे थे तो और ही चला चला कर मांद कर रहे एक इसी टेट अपेरिंग अभी अर्थियों को सेगेंड फेज की बहाली में मौका दिया जाए फिलाली अखता स्वीर गर्दानी बाग धर्णा सल के जाहां पर अभी अर्थियों का लगतार प कर दो